हमारे Bihar में मुखिया का चुनाव दो चरणों में होता है। पहला, मुखिया जी हमारे चरणों में होते हैं और फिर दूसरा, हम मुखिया जी के चरणों में होते हैं। लेकिन अब वक्त आ गया है मुखिया से हिसाब लेने का। हिसाब इस बात का कि मुखिया जी ढाई हजार की सैलरी होने के बावजूद आप करोड़पति कैसे बन गए। और हिसाब इसलिए क्योंकि जो मुखिया अभी कुछ दिन पहले तक सीना ताने चलता था, जो मुखिया कुछ दिन पहले तक अभी हमसे और आपसे मिलने में अपनी तौहीन समझता था, वही मुखिया अब आपके दरवाजे पर हाथ जोड़े खड़ा मिलेगा। हिसाब कैसे लेना है बताने से पहले परिचय। नमस्कार, मेरा नाम Kumar Abhinav है और आप देख रहे हैं Public Platform का खास शो पंचायत। पंचायत जहां के भ्रष्टाचार और घुसखोरी पर कभी किसी मीडिया संस्थान का ध्यान ही नहीं जाता। पंचायत जहां विपक्ष का कोई ऐसा नेता ही नहीं होता जो वर्तमान मुखिया का विरोध कर सके या फिर उससे सवाल पूछ सके। पंचायत जहां की गाढ़ी कमाई मुखिया को मालामाल कर देती है और भर देती है उसकी तिजोरी भी। लेकिन सर, सबसे बड़ा सवाल कि आप मुखिया से कैसे सवाल कीजिएगा? अगर आपको पता ही न चले कि आपके पंचायत में कितना पैसा किस काम के लिए एलोगेट हुआ, अगर आपको पता ही न चले कि Bihar सरकार ने सार्वजनिक शौचालय बनाने के लिए कितने पैसे दिए हैं और किस क्षेत्र में बनाने को दिए हैं, तो फिर आप क्या मुखिया से सवाल कीजिएगा? अगर आपको पता ही न चले कि गली नली के निर्माण के लिए सरकार ने कहां का पैसा दिया है, अगर आपको पता ही न चले कि कुओं की सफाई करने के लिए भी सरकार ने पैसे दिए हैं, तो फिर आप क्या सवाल कीजिएगा? बिल्कुल सही सुने आप, Bihar सरकार ने कुओं तक की सफाई करने के लिए पंचायतों में पैसा दिया है। यह अलग बात है कि मुखिया जी कुआं की सफाई कराने में अपनी बेइज्जती समझते हो या फिर वो पैसा डकार गए हो। बाकी ये सब पता करना और ये जानना कि आपके अपने पंचायत में विकास के लिए कब कहां कितना पैसा आया, इतना मुश्किल भी नहीं है। बिल्कुल उतना ही आसान है जितनी आसानी से आप ये वीडियो देख रहे हैं। बस आपको अपने मोबाइल में एक ऐप डाउनलोड करना है और इस ऐप का प्रचार करने के लिए हमें कोई मोदी जी ने पैसा नहीं दिया है, जबकि इस ऐप को लॉन्च मोदी जी ने ही किया था। और जैसे ही आप ये ऐप डाउनलोड करेंगे, इतनी जानकारी तो आपको हो ही जाएगी कि जब मुखिया जी आपके दरवाजे पर हाथ जोड़े खड़े हो तो आप पूछ सकें कि मुखिया जी हमारे टोला में सार्वजनिक शौचालय निर्माण के लिए जो एक लाख रुपया आपने निकाला है वो सार्वजनिक शौचालय से किसका घर बनाया है। बाकी डिटेलिंग मैं आपको समझा देता हूं कि इस ऐप पर करना कैसे, क्या-क्या है। सबसे पहले आप अपने प्ले स्टोर पे जाएंगे और वहां पे ई ग्राम स्वराज ऐप को डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद इसे ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद किस स्टेट के हैं वो स्टेट आप सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपका जिला परिषद कौन सा है, पंचायत समिति आपकी कौन सी है और किस ग्राम पंचायत के आप हैं, ये सारी चीजें सिलेक्ट करेंगे। इसके बाद आप सबमिट कर देंगे। सबमिट करने के बाद किस वर्ष का आप अपने पंचायत का लेखा जोखा किस वर्ष का जानना चाहते हैं, क्या 2018-19 का आप जानना चाहते हैं कि 2018-19 में Bihar सरकार ने कितना कितना फंड किस काम के लिए दिया, तो उस ईयर को आप सिलेक्ट करेंगे। वो 2018-19, 2019-20, 20-21 जो भी आप करना चाहे कर सकते हैं। इसके बाद अप्रूव्ड एक्टिविटीज पर क्लिक करेंगे।
और जैसे ही आप अप्रूव्ड एक्टिविटीज पर क्लिक करेंगे, आपके सामने निकल के आ जाएगा कि इस वर्ष में लगभग कितना पैसा Bihar सरकार ने आपके अपने पंचायत के विकास के लिए दिया है। और इसके बाद जब आप डिटेल्स पे क्लिक करेंगे तो एक एक काम की जानकारी मिल जाएगी। आपको पता चल जाएगा कि सार्वजनिक शौचालय का निर्माण कराने के लिए एक से दो दो लाख रुपए मिले हैं, हैंड पंप बैठाने के लिए बीस बीस हजार, कुआं मरम्मत कराने के लिए साठ साठ हजार रुपया मिला है, गलियों का निर्माण करने के लिए सात लाख बारह लाख रुपए मिले हैं। और इसके बाद आप खुद ही समझ सकते हैं ये देखने के बाद कि जिस कुआं का मरम्मत दिखा दिया गया है कागज पे, वो दरअसल कुआं का मरम्मत हुआ ही नहीं है। तो इतना देखने के बाद बहुत आसानी से आप समझ सकते हैं कि ढाई हजार को एक मुखिया ढाई करोड़ में कैसे तब्दील कर देता है, कैसे साइकिल पर चलने वाला मुखिया फोर व्हीलर से दौड़ने लग जाता है। एक और जानकारी जानकारी ये है कि इस ऐप पर बहुत सारे पंचायतों का डिटेल्स उपलब्ध नहीं है, बहुत सारे पंचायतों का अपडेट नहीं है, पर जिनका है वो आराम से देख सकते हैं और जिनका नहीं है वो हमसे इंस्टाग्राम पे जुड़ सकते हैं, वहां पे आप पूछ सकते हैं। मैं कोशिश करूंगा कि आपके पंचायत की जानकारी मैं आप तक उपलब्ध कराऊं। नीचे डिस्क्रिप्शन में इंस्टाग्राम का लिंक दिया हुआ है। बाकी ऐसे ही निष्पक्ष और बेबाक पत्रकारिता के लिए देखते रहिए Public Platform. मिलते हैं अगली वीडियो में पंचायत के अगले एपिसोड के साथ।